हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। दोस्तों Sleepy Classes पर हमारा एक इनिशिएटिव है प्री क्योर के नाम से। दोस्तों प्री क्योर शुरुआत तो उसकी सिर्फ प्रीलिम्स के Current Affairs से हुई थी, लेकिन ग्रेजुअली एक्सपैंड करता गया एंड दोस्तों उसमें प्रीलिम्स के साथ साथ Mains का एनालिसिस भी आता गया एंड अकॉर्डिंगली हर रोज़ हम एक सब्जेक्ट डिस्कस करते थे। फॉर एग्जाम्पल मंडे को हम Geography के जैसे सब्जेक्ट डिस्कस करते थे, तो पूरे हफ्ते भर की Geography की हम Current Affairs डिस्कस करते थे प्री और Mains दोनों के पर्सपेक्टिव से। तो इसमें डेफिनेटली जो कंप्लीशन का एक वो है कि हमें कंप्लीशन की फीलिंग आती है कि हमने पूरा सब्जेक्ट कवर कर लिया हफ्ते भर में। Then next day हम हिस्ट्री करते थे कवर पूरे हफ्ते भर की, then Wednesday को polity and so on so forth. तो दोस्तों इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं एंड कवरेज को holistic बनाए रखते हुए अभी एक इनिशिएटिव को और आगे एक्सपैंड करते हैं। हमने जैसे अभी जो प्रोसेस में कुछ और इन्वेस्ट करना भी शुरू किया है and now we have a few very very good people working with us and जो वो सभी वो चाह रहे हैं कि एक अगर इनिशिएटिव को थोड़ा सा और रिफाइन करते हुए और holistic करते हुए अगर हम हर रोज़ न्यूज़पेपर्स कवर करें, ठीक है दोस्तों, न्यूज़पेपर्स हर रोज़ ना सिर्फ जैसे द हिंदू एंड या फिर द इंडियन एक्सप्रेस के सिवा अगर हम जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनकी तह में जाकर उनको देखें जो अखबार में आया हुआ है अगर आज, तो उस चीज़ के बारे में मैं थोड़ा डिटेल में देख लूँ तो बहुत फ़ायदा हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए अगर आप नए एस्पिरेंट हैं तो आपको बहुत फ़ायदा होगा जानने में कि कौन सी चीज़ जी एस वन में आ रही है, कौन सी जी एस टू में आ रही है, जी एस थ्री, जी एस फोर, ठीक है, एंड क्या उनके जो डिटेल्स हैं, कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी होनी शुरू हो जाएगी। एंड सेकेंडली अगर आप पहले से तैयारी करते आ रहे हैं तो हो सकता है कि आपको यहाँ पर वैल्यू एडिशन मिलनी शुरू हो जाए चीज़ों की इंटरलिंकेजेस। तो इसीलिए अभी हम मंडे टू सैटरडे हम चार बजे का हमारा जो स्लॉट रहता है उस स्लॉट में जो हम प्री क्योर डिस्कस करते हैं, प्री क्योर मतलब Current Affairs, उसमें हम डिस्कस करेंगे D N D, daily newspaper discussion. ठीक है दोस्तों, तो डी एन डी हर रोज चार बजे अखबार का एनालिसिस रहेगा, डिटेल्ड एनालिसिस रहेगा एंड चीज़ों को हम जो इंटरलिंकेज एंड जोड़ कर देखेंगे। लेकिन दोस्तों इसमें अगर एडिटोरियल्स की बात करें, एडिटोरियल्स में और ज़्यादा डिस्कशंस रिक्वायर्ड रहती हैं, एडिटोरियल्स में इंटरलिंकेजेस और रिक्वायर्ड रहती हैं, तो हमने संडेज का स्लॉट अब एडिटोरियल्स के लिए बुक कर लिया है। लंबा सेशन रहेगा, हफ्ते भर के जो भी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स होंगे, ओपिनियन पेजेस होंगे, उस पर अगर कोई और इलेबरेशन रिक्वायर्ड है, क्या मूवमेंट रही सारे के सारे जो ओपिनियंस की, इसके बारे में जानेंगे एंड Mains के लिए और बेहतर तैयारी करेंगे संडेज को भी। ठीक है दोस्तों, संडेज को पूरे हफ्ते भर के एडिटोरियल्स डिस्कस किए जाएंगे। ठीक है, सिंप्लीफाइड रख रहे हैं प्रोसेस को। टेन ए एम जो हम डिस्कस करते हैं टू मिनट्स, क्योंकि जैसे अभी प्रीलिम्स का टाइम चल रहा है तो प्रीलिम्स के दौरान हम दो मिनट में प्रीलिम्स का कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं। चार बजे हम Current Affairs करते हैं, रात को दस बजे हम डिस्कस करेंगे हमारा प्रीमिक्स, प्रीमिक्स में क्वेश्चंस रहेंगे। ठीक है दोस्तों, जो चार बजे डी एन डी में अखबार की डिस्कशन होगी एंड आज का सेशन शुरू करते हैं। डी एन डी का पहला सेशन रहेगा and accordingly also give you a fair idea कि कैसे कवर करने वाले हैं।
And going forward it will just keep getting better. ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत है एक नई एंड आप सभी का साथ चाहिए and accordingly let's just see. तो हम ये भी ट्राई कर रहे हैं कि जो भी हमारा ये लेक्चर है, जो सर जो लेक्चर पढ़ाएं, इसके इमीडिएटली आफ्टरवर्ड्स हम इसका आपको PDF भी प्रोवाइड कर दें ताकि आपको नोट्स मेकिंग में और आसानी हो जाए। कुछ एक्टिविटी भी इसमें डालने की कोशिश कर रहे हैं ताकि बच्चे थोड़ा और एक्टिवली एंगेज करें। ठीक है दोस्तों, चलिए चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। ओके दोस्तों, handing it over to sir.
Hello and welcome students. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं daily newspaper discussion. जैसा कि आपको पता है प्री क्योर हमारी पहली जो सीरीज़ चल रही थी, अब उसको थोड़ा हमने अपग्रेड किया है। ये इसलिए किया क्योंकि आपको पता है कि रिसेंटली एक या दो साल से UPSC के अंदर बहुत सारे जो क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं जो एक इन्फॉर्मेशन के हिडन इन्फॉर्मेशन उठाती है वो, तो उसी हिसाब से हम ये daily newspaper discussion करेंगे और आपको ये भी पता चलेगा कैसे एक न्यूज़पेपर के अंदर एक पर्टिकुलर न्यूज़ को देखना कैसे है UPSC पर्सपेक्टिव के हिसाब से। So let's start. Okay, अब ये देखो, पहली जो न्यूज़ है ये दिल्ली एडिशन के पेज नंबर वन पे है, ठीक है। अगर आप चंडीगढ़ या किसी और स्टेट से हो तो मे बी ये इधर उधर हो सकती है थोड़ी सी आपके उसके अंदर, बट आपको ये ISRO पुट्स Brazil Amazonia है ना, वन satellite और अदर अठारह satellite ISRO ने ऑर्बिट के अंदर पुट किए। अब ये न्यूज़ देख के आपको इसके अंदर इंफॉर्मेशन मिलेगी Amazonia क्या है, है ना। बट आपको दो तीन चीज़ें याद रखनी है। अगर satellite किसी और कंट्री का है, अगर तो जैसे नासा का है, उसके अंदर थोड़ी सी आप डिटेल देख सकते हो कि किसके रिलेटेड है वो, ज़्यादा टेक्निकल जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर इंडिया का है तो इंडिया के अंदर उसके अंदर हम डिटेल देखेंगे। यहाँ पे Amazonia की बात की है, आपको ये पता होना चाहिए किस कंट्री का है। सेकेंड, लॉन्च इंडिया ने किया है। थर्ड वन is कि ये इसका मेन पर्पज़ क्या है, ठीक है। तो अब हिडन इन्फॉर्मेशन की बात करता हूँ। पहले ये देख लेते हैं इस न्यूज़पेपर के आर्टिकल के अंदर क्या क्या लिखा गया है, ठीक है। अगर हम जाएं तो ये बोलता है कि ये इंडिया ने जो भी satellite ये लॉन्च किए हैं कौन कौन सी कंट्री से हैं, Brazil, US, India. Amazonia one earth observation satellite है, ठीक है। फर्स्ट थिंग आपको पता होना चाहिए अर्थ ऑब्जर्वेशन satellite क्या होता है और कम्युनिकेशन satellite के अंदर डिफरेंस क्या है। आपने क्या करना है, साथ ही साथ अपनी जो नोट्स, जो बेसिक नोट्स के अंदर आपने नोटबुक के अंदर लिखा हुआ है, वहाँ पे देखना है क्या मैंने अर्थ ऑब्जर्वेशन satellite के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है। जैसे रिमोट सेंसिंग होती है, तो मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दूंगा, ज़्यादा डिटेल के अंदर नहीं जाऊंगा। I hope कि आपने पढ़ा होगा, ठीक है। मान लो ये satellite है और ये अर्थ है, ठीक है। अब अर्थ के ऊपर यहाँ पे कोल भी है, एग्रीकल्चर लैंड भी है, एग्रीकल्चर क्रॉप्स भी है ना, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ से क्या होता है, जब satellite से नीचे जाती हैं रेज और वापस रिफ्लेक्ट होती हैं satellite के लिए, और अल्टीमेटली एक यहाँ पे जो सेंटर होता है अर्थ के ऊपर ही एक सेंटर होगा, और इस सेंटर के ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाएगी। तो ऐसे ये काम करता है, इन्फॉर्मेशन आती है, ठीक है, रेज आती हैं, इंफ्रारेड रेज भी होती हैं, माइक्रोवेव भी यूज़ कर लेते हैं कई बार। वेव्स आएंगी, ठीक है, रिफ, रिफ्लेक्ट होंगी, इन्फॉर्मेशन आएगी वापस satellite के, और वहाँ से एक जो सेंटर अर्थ के ऊपर है वहाँ से टोटल इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो जाती है। ये काम है जो रिमोट सेंसिंग satellite कैसे काम करता है। अब Amazonia, इसके अंदर Amazonia के अंदर क्या है, ये फॉरेस्ट कवर के बारे में बात करता है। अगर मैं आपको थोड़ी सी और इसके अंदर डिटेल बताऊं, आपको पता है कि अमेज़न फॉरेस्ट कहाँ पे है। अमेज़न फॉरेस्ट के अंदर आपने क्या पढ़ना है, ये मैं साइड बाय साइड और इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, कौन कौन सी कंट्री से ये निकलता है, ठीक है, और कौन कौन सी कंट्री यहाँ पे आती है। Last year to last year 2019 के अंदर जो ब्राज़ील इशू के अंदर था, ब्राज़ील ने बहुत सारी एग्रीकल्चर लैंड के लिए बहुत सारा अमेज़न फॉरेस्ट को एलिमिनेट कर दिया था वहाँ से, ठीक है। तो उसके कंटेक्स्ट के अंदर भी आप अगर मान लो आपको न्यूज़पेपर के अंदर या अपने को ऐसे के अंदर क्वेश्चन आ गया है ना, ऐसे के अंदर आ गया कि ठीक है नेचुरल रिसोर्सेज के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन आया, या फिर आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट के पर्सपेक्टिव से आया क्वेश्चन, या आपको क्लाइमेट चेंज, वहाँ पे ये आपके लिए एग्जाम्पल होगी कि कैसे उन्होंने किया। अब देखो इन्होंने satellite लॉन्च कर दिया, तो Amazonia क्या बताएगा कि फॉरेस्ट के बारे में बताएगा, अमेज़न फॉरेस्ट के बारे में। ये हमारे पास उसका सोल्यूशन भी आ गया, दोनों चीज़ें आपके पास आ गई। तो यहाँ पे आप वहाँ एग्जाम्पल कोड कर सकते हो, ठीक है। आप आगे चलते हैं, इसके अंदर ये जो इंडिया के हैं सतीश धवन सैट, ठीक है, ये है, राइट। उसके बाद यूनिटी सैट ट्रायो है, ये भी satellite है। इसके बारे में सिर्फ आपको इतना पता होना चाहिए कि कौन सा satellite है या नहीं है। एग्जाम के अंदर एक और टाइप से क्वेश्चन आ सकता है कि अगर वो इधर satellite के नाम दिए होते हैं चार, UPSC के काफ़ी बार क्वेश्चन ऐसा आता है कि satellite के नाम है और साथ में कंट्री के नाम दिए हुए हैं, तो वहाँ पे आपको पता होना चाहिए कौन सी कंट्री का कौन सा satellite है। अब 18 को पैसेंजर जो satellite हैं इसके अंदर चार तो हैं इन स्पेस के, ये भी आपकी इन्फॉर्मेशन दी हुई है न्यूज़पेपर के अंदर। 14 है कमर्शियल आर्म ISRO की न्यू स्पेस इंडिया NSIL, ठीक है। और साथ में और ये आप आपको अपने न्यूज़ के अंदर सुना होगा कि ई कॉपी ऑफ भगवत गीता भी भेजी जा रही है, ऐसा ही बोल रहे हैं कि नरेंद्र मोदी साहब की भी फोटो भेजी गई है, ठीक है, वहाँ पे, तो वहाँ पे भी हमारा अभी चलेगा, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है बेसिक जो न्यूज़पेपर के आर्टिकल के अंदर दी है। अब बात मैं करता हूँ कि आपको क्वेश्चन ऐसा इसमें से एक या दो क्वेश्चन निकलते हैं, एक तो satellite और उसके अंदर सामने country, second in space NSIL, इसके बारे में आपको थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे आपको और क्विकली रिवाइंड कराता हूँ, आप ये देखना आपने बेसिक कॉपी के अंदर लिखा हुआ नहीं, आपको पता है जब satellite हमारे स्टार्ट हुए थे, ठीक है, लॉन्च व्हीकल की अगर जर्नी देखूँ मैं तो सबसे पहले कौन सा आया था, ठीक है, तो सबसे पहले एसएलवी आ गया, तो आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए एसएलवी क्या है, ठीक है, then ASLV, then PSLV, then GSLV, ये चार, and then GSLV MK three, GSLV MK three. तो मैंने यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी है, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी इसकी PDF है, वहाँ पे भी आप देख सकते हो। देखो PSLV polar satellite launch vehicle, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ऑर्बिट कौन से है। दो ऑर्बिट आपको जो बिल्कुल ज़रूरी हैं, इसके ऊपर भी काफ़ी और क्वेश्चन आया हुआ है। एक तो low earth orbit, let us suppose ये अर्थ है, अर्थ के पास जो ऑर्बिट है ये लो अर्थ ऑर्बिट है, ठीक है। उसके बाद जो बड़ा ऑर्बिट है, अगर मैं यहाँ से बनाऊँ इसको, ऐसे ऑर्बिट घूमते हैं, ठीक है। बिल्कुल अगर अर्थ के पास देखूँ मैं, ठीक है, ये क्या हो गया हमारा लो अर्थ ऑर्बिट हो गया, ये वाला हमारा दूसरा हायर अर्थ ऑर्बिट हो गया। तो ये हमारा रहेगा। जो आपने पढ़ा होगा जियो स्टेशनरी, तो ये आउटर है। होता क्या है ऐसे ऑर्बिट का, लो अर्थ ऑर्बिट और उसमें डिफरेंस क्या है, यहाँ पे UPSC ने अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा और आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपको बोलूँ कि ये अर्थ है, ठीक है, अब ये एक ऑर्बिट है, यहाँ पे एक satellite है। अब satellite के अंदर क्या होता है, अब देखो अर्थ के जो नीचे को क्या लगेगा, ग्रेविटी, ठीक है। अर्थ से अगर ये अर्थ है और ये satellite है, नीचे को क्या लगेगा, satellite से ग्रेविटी लगेगी। तो it means कि अगर हम उसको दोबारा दोबारा फॉर्म करें, ठीक है, अगर कोई satellite घूम रहा है तो अल्टीमेटली क्या होगा, ग्रेविटी की वजह से वो फॉल कर जाएगा। इसको थोड़ा सा मैं रब कर लेता हूँ तो आपको अच्छे से समझा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा, ये अर्थ के बारे में मैंने बताया था, अर्थ है, ठीक है। Let us suppose ये ग्रेविटी लग रही है नीचे को, ये हमारा है satellite, ठीक है, ये अर्थ के घूम रहा है अर्थ की साइड पे। देखो ग्रेविटी है, अल्टीमेटली ये फॉल कर जाएगा। जैसे आपने एक कोई किसी भी पत्थर को थ्रो करते हो तो क्या होता है, थोड़ी दूर जाके वो फॉल करता है under the influence of gravity. तो यहाँ पे भी क्या होगा, ग्रेविटी लगेगी। तो इसको हमने अगर इसके अंदर घुमाना है टोटली ऐसे ऑर्बिट के अंदर, तो क्या चाहिए हमें, हमें यहाँ पे इस साइड के ऊपर भी फोर्स चाहिए, ठीक है, कि इतनी फोर्स लगाएं कि वो नीचे ना जाए, एकदम से नीचे ना जाए। तो यहाँ पे जब फोर्स लगेगी, नीचे को ग्रेविटी लगेगी, तो ये रिजल्टेंट इस साइड को आएगा, ठीक है, इस साइड को it means ये फॉल करेगा, फिर इस साइड को घूमेगा, फिर फॉल करने की कोशिश करेगा, लेकिन जो फोर्स है वो ज़्यादा है और अल्टीमेटली ये ऐसे घूमता रहता है। तो हमें उतनी एक्सेलरेशन चाहिए ताकि वो ग्रेविटी को, अब आप ये दिमाग लगाओ, यहाँ पे लो अर्थ ऑर्बिट की बात कर रहा हूँ, अगर मैं चला जाऊँ हाई अर्थ ऑर्बिट के पास यहाँ पे, ठीक है, जियो स्टेशनरी, तो यहाँ पे क्या होगा, ग्रेविटी कम होगी as compare to this. It it means कि हमें जो फोर्स भी या एक्सेलरेशन है वो भी कम होगी, तो satellite धीरे घूमेगा। दो रीज़न है, एक तो देखो ऊपर जब चले जाएंगे तो ऑर्बिट बहुत बड़ा हो जाता है, नीचे अगर आओगे तो ऑर्बिट छोटा है। जैसे ऑर्बिट छोटा है तो यहाँ पे क्या होगा, उसकी स्पीड हाई होगी। जैसे आपको एक एग्जांपल देता हूँ, इंटरनेशनल स्पेस स्पेस स्टेशन की बात पर बात करते हैं हम। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, अब इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन क्या है, उस वो around one and half hour के अंदर पूरा ऑर्बिट कवर करता है। ये one and half hour around ninety minute है, उसके अंदर वो पूरा ऑर्बिट एक कवर कर देता है। अब ट्वेंटी फोर को नाइन्टी से डिवाइड करोगे तो आई थिंक अराउंड सोलह के करीब है, सोलह बार घूम लेता है वो एक दिन में, ट्वेंटी फोर आवर में। लेकिन अगर हम ऊपर जाएं तो जियो स्टेशनरी है। जियो स्टेशनरी ऑर्बिट क्यों कहते हैं, क्योंकि वो अर्थ के पर्सपेक्टिव सिंक्रोनाइज रहता है, उतनी स्पीड से चलता है। जैसे हमारी अर्थ एक दिन में एक बार घूमती है, ये भी एक बार एक दिन में एक बार घूमेगा। तो ये आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि जो लो अर्थ ऑर्बिट है उसकी स्पीड हाई होती है। क्यों? क्योंकि ग्रेविटी भी हाई है और उसका ऑर्बिट भी छोटा है, ठीक है। हाई अर्थ ऑर्बिट के अंदर स्पीड स्लो होती है, जैसे जियो स्टेशनरी। तो उन्होंने क्या किया, satellite को ऊपर लेते गए लेते गए, यहाँ पे वो एग्जैक्टली अराउंड thirty six thousand kilometre, thirty five seven hundred कुछ है, तो थर्टी सिक्स थाउजेंड अराउंड किलोमीटर पे जाके उन्होंने देखा इसके जो टाइम लेता है वो ट्वेंटी फोर आवर लेता है। यहाँ पे लो पे कितना ले रहा है, डेढ़ घंटा, ऊपर जाते जाओगे तो बढ़ता जाएगा टाइम, तो उसको हमने जियो स्टेशनरी satellite बोल दिया। अब आपको ये एग्जाम के अंदर, जैसे आपको एक एग्जांपल देता हूँ और, अगर आपने एक थ्रेड के साथ, एक थ्रेड के साथ ये देखो एक पत्थर बांधा होगा, आपने बचपन में बहुत किया होगा, यहाँ से उसको हम हाथ में पकड़ते हैं और पत्थर बांध के ऐसे घुमाते हैं थ्रेड को। जितनी ये छोटी थ्रेड होगी, घर में करके देख लेना चाहे, जितनी छोटी थ्रेड होगी उसको सर्कल के अंदर रखने के लिए आपको उतना उसको तेज घुमाना पड़ेगा। लेकिन अगर यही देखो satellite की अगर, अगर थ्रेड को मैं बड़ा कर दूं, ठीक है, और ये पत्थर इसके ऊपर बांध दिया, तो आपको धीरे से घुमाना पड़ेगा, तब भी वो सर्कल के अंदर आएगा। यही satellite है, जब धीरे से घुमाते हैं बड़ी थ्रेड के साथ, वही देखो आप जो जियो स्टेशनरी satellite वो धीरे घूमता है और जितना पास में होगा उतना तेज घूमेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ऑर्बिट का काम। अब पीएसएलवी की जर्नी देख लेते हैं। पीएसएलवी के अंदर आपको क्या याद रखना है, एक तो ये पोलर और नियर पोलर के लिए हमने यूज़ किया। नियर पोलर और पोलर, देखो ये जियो स्टेशनरी तो ये हो गया, पोलर वाला पोलर टू पोलर चलता है अर्थ के ऊपर, ठीक है, पोलर टू पोलर, ये याद रखना आपने जरूरी। दूसरा geosynchronous transfer orbit, geosynchronous भी जियो स्टेशनरी के जैसा ही होता है, लेकिन उसमें एंगल का डिफरेंस होता है। मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, आई होप आपने किया होगा, नहीं किया होगा तो आप कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं किसी दिन करवा दूंगा जिस दिन टाइम मिलेगा, ठीक है। अब पीएसएलवी जो हमने पोलर satellite लॉन्च करते हैं, तो ठीक है, पोलर के लिए ये था, लेकिन दूसरों के लिए भी यूज़ करते हैं। तो इसके अंदर स्टेजेस आपको पता होनी है, फर्स्ट स्टेज और थर्ड स्टेज जो है सॉलिड फ्यूल है, सेकंड और फोर्थ लिक्विड, मतलब फर्स्ट हमारी solid, second liquid, third solid, fourth liquid, ये हमें याद रखनी है। चार स्टेजेस होती हैं। और ये sun synchronous orbit, sun synchronous orbit भी लो अर्थ ऑर्बिट का ही पार्ट है, ठीक है। ये पोलर टू पोलर वाला उसके अंदर आता है। ये सन सिंक्रोनिस इसलिए रखा गया, सन के साथ सिंक्रोनाइज करता है, मतलब जैसे जैसे सन घूमेगा वैसे वैसे ये satellite घूमता है, ठीक है। तो it means कि आप अब देखो यहाँ पे आप UPSC पूछ लेगी, सन सिंक्रोनस आपको ऑर्बिट समझ आ गया। अब UPSC अगर ऐसा पूछे कि बहुत सारे जो satellite हैं, ठीक है, जो सोलर पैनल कहाँ कौन से satellite के अंदर ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, वो किया जाता है सन सिंक्रोनस के, क्योंकि वो सन सन के सिंक्रोनी सिंक्रोनाइज करते हैं, सन के साथ साथ चलते हैं और वहाँ पे उसको लाइट प्रॉपर मिलती है। और बहुत सारे अर्थ ऑब्जर्वेशन जो satellite हैं वो भी सन सिंक्रोनस के, क्योंकि लाइट है यहाँ पे तो उसकी वजह से वहीं पे रिलीज़ किए जाते हैं, ठीक है। ये आपको लॉजिक पता होना चाहिए। देखो ये यही चीज़ें हैं जो आपको UPSC के अंदर मार्क्स दिलाएंगी, ठीक है। और देखो जियो सिंक्रोनिस बहुत आगे है, थर्टी सिक्स थाउजेंड के पास, तो इतनी दूर तो कम वेट वाले भेजेंगे, ठीक है। तो इसकी जो कैपेसिटी है साढ़े सत्रह सौ sun synchronous and fourteen twenty five geo synchronous. Then उसके बाद पी एस एल वी हो गया। अब हमारे पास है एक जियो सिंक्रोनी satellite लॉन्च व्हीकल। ये जियो सिंक्रोनी satellite जो ऑर्बिट है उसके अंदर जाता है। इसकी स्टेजेस तीन है, वन इज सॉलिड पहली, दूसरी लिक्विड और तीसरी क्रायोजेनिक। अब क्रायोजेनिक के, के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन थोड़ी पता होनी चाहिए, उसके बाद आगे हम डिस्कस करेंगे इसको, ठीक है। अब इसकी कैपेसिटी कितनी है, five thousand K G low earth orbit के अंदर, ठीक है, एंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हंड्रेड तो geo synchronous transfer orbit. Geo synchronous transfer orbit होता है जैसे हमने कोई भी satellite को जियो सिंक्रोनिस के अंदर लॉन्च करेंगे, उससे पहले ट्रांसफर ऑर्बिट के अंदर लॉन्च करते हैं, वहां से वो आगे शिफ्ट करता है। Then G S L V rocket, हमने जो क्रायोस्टेनिक जेनिक स्टेज है वो हमने सबसे पहले जो डिज़ाइन हुई थी G S L V M K one, ये उस टाइम पे जो रशिया था, Russia was member of M T C R, ठीक है, जो मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रजीम है, जो अभी यूएस के अंदर जो प्रेसिडेंट है जो बाइडन, ठीक है, उन्होंने उस टाइम पे देखो एमटीसीआर का पार्ट था रशिया, मेंबर था, इंडिया नहीं था। तो उस टाइम पे इंडिया ने क्रायोजेनिक, क्योंकि उसके अंदर क्या है हाई टेक्नोलॉजी आप इतनी जल्दी ट्रांसफर नहीं करते दूसरी कंट्री को जो मेंबर ना हो, इंडिया नहीं था, लेकिन रशिया ने फिर भी की। उस टाइम पे जो बाइडन ने भी क्रिटिसाइज किया था कि रशिया को कि ये टेक्नोलॉजी ना दे, ये बहुत ज़्यादा इसका इम्पैक्ट हो सकता है, हार्मफुल इम्पैक्ट हो सकता है, क्योंकि वो इंडिया मेंबर नहीं था, ठीक है। बाद में इंडिया ने बोला कोई बात नहीं, हमें अगर नहीं मिलेगी तो हम आत्मनिर्भर भारत बनाएंगे, और हमने indigenous cryogenic upper stage use कर ली। इसके साथ आपको क्या और देखना है न्यूज़पेपर अपने नोट्स के अंदर, अगर आपने देखा हुआ है ठीक है। एम टी सी आर चार रजीम है, इंडिया एक का मेंबर नहीं है, किसका मेंबर नहीं है वो ढूंढो, और तीन इसके अलावा दो और हैं, ठीक है, उसका मेंबर है। तो ये आपको चारों को चारों पता होना चाहिए उनका एम क्या है और इंडिया मेंबर किसका है।
ये साइड बाय साइड मैं आपको बताता जा रहा हूँ, आपने लिखने हैं, ठीक है। देन रशियन क्रायोजेनिक, इंडिया ने अपनी इंडिजीनियस क्रायोजेनिक अपर स्टेज बनाई जिसको बोलते हैं G S L V M K two. अब उसके बाद G S L V M K three आ गया, इसकी कैपेसिटी और आ गई फोर थाउजेंड फोर थाउजेंड के जी और एट थाउजेंड के जी। वो आपको मैंने बता दिया, लोअर के अंदर ज़्यादा होगी, ज़्यादा हैवी हम satellite लॉन्च कर सकते हैं और ऊपर वाले के अंदर कम कर सकते हैं। ये हो गया। देन अभी देखो G S L V M K three को हमने कहाँ पे लॉन्च करना है, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर हमने लॉन्च करनी है, उसके अंदर हम इसको यूज़ करने वाले हैं। दूसरा, मुझे ये भी आपको पता होना चाहिए कि कि जो चंद्रयान वन के अंदर कौन सा था, चंद्रयान टू के अंदर कौन सा था। अपने बेसिक नोट्स के अंदर फटाफट देख लो, नहीं है तो इसकी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे ऐड ऑन कर लो कि चंद्रयान टू, टू वन के अंदर और टू के अंदर पी एस एल वी या जी एस एल वी क्या था, ये आपने ढूंढना है, ठीक है। तो ये इतनी एक्सरसाइज आपको साथ साथ में मैं करवाता जाऊंगा। यही इसीलिए UPSC के लिए अब ऐसा हो गया है कि आपको Current Affairs और बेसिक का पार्ट अलग नहीं है, दोनों एक इतने जुड़े हुए हैं कि आपको अगर करंट पढ़ रहे हो आपको बेसिक रिवाइज होना चाहिए क्या था। अब देखो क्रायोजेनिक इंजन की बात करता हूँ, ये बहुत ही लो टेम्परेचर के अंदर हम इसको गैसेस को लो टेम्परेचर के अंदर जब रखेंगे तो वो लिक्विड फॉर्म में हो जाएगी, उसको हम यूज़ करते हैं क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी के अंदर। इसके अंदर हाइड्रोजन को एज ए फ्यूल यूज़ करते हैं जो minus two fifty degree Celsius, zero से दो सौ पचास नीचे, उतने के अंदर लिक्विड होती है। और ऑक्सीजन चाहिए क्योंकि वो अदरवाइज फ्यूल ही नहीं होगा, है ना, इग्नाइट नहीं होगा क्योंकि ऑक्सीजन तो चाहिए, ऑक्सीजन जो माइनस नाइन्टी डिग्री के अंदर होती है। अब आपको ये यहाँ पे UPSC साइड बाय साइड ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि भाई हाँ, अब देखो आपने बैलून देखा होगा, जो बैलून ऊपर जाता है जिसके अंदर गैस भरी होती है ऊपर जाता है, वो कौन सी गैस होती है? अगर ये सोचो, मैं बता देता हूँ, उसके अंदर हीलियम होती है। उसके अंदर क्या कौन सी गैस होती है? उसके अंदर हीलियम होती है, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा क्या हीलियम और क्या, क्वेश्चन ऐसा है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन है यहाँ पे। अब इसको क्रायोजेनिक इंजन के अंदर हाइड्रोजन को बहुत ही केयरफुली लेके जाना पड़ता है। इसका बेनिफिट क्या है देखो, एक तो बहुत लो वेट होती है और जितना satellite आपको पता है रॉकेट को उतना ही ज़्यादा पावरफुल चाहिए, जितनी ये पावरफुल होगी इसका वेट कम होगा। तो जैसे सॉलिड फ्यूल है इसका वेट बहुत होता है, तो इसका कम है तो ईजी रहेगा, ठीक है, दूर तक जा सकता है। दूसरी बात है कि जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इसकी थ्रस्ट बहुत है, इसके अंदर जब ये बर्न होती है तो इसकी फोर्स बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो एक्स्ट्रा पुश मिलता है। तीसरा, ये क्लीन है एज़ कंपेयर टू जो सॉलिड है। सॉलिड फ्यूल के भी क्या क्या नाम है आपने लिस्ट बनानी है अपने नोट्स के अंदर, मैं साइड बाय साइड आपने बेसिक के अंदर पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा तो आपने वो कर लेना है, ठीक है। ये हो गया।
हाँ, अब मैं बैलून की बात करता हूँ। बैलून के अंदर क्या है, हाइड्रोजन और हीलियम। आप देखो दोनों में से बैलून के अंदर हम क्यों ऊपर जाता है, क्योंकि उसके अंदर एयर से ज़्यादा लाइटर गैस होती है। लाइटर गैस की बात करें तो हीलियम लाइटर है, ठीक है, और हाइड्रोजन उससे भी लाइटर है। हाइड्रोजन जो हमारी है हीलियम से ज़्यादा लाइटर है। तो it means कि आप आपके मन में क्वेश्चन आएगा बैलून के अंदर हमने हीलियम डाली, हाइड्रोजन क्यों नहीं डाली, क्योंकि हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा we can say potential होता है कि ब्लास्ट हो सकता है, इसीलिए हम हाइड्रोजन नहीं डालते। ऑल्दो हाइड्रोजन उससे लाइटर है हीलियम से, इसीलिए हम हीलियम डालते हैं। हीलियम क्योंकि नोबल गैस है। अगर आपने किसी बैंक का और या दूसरा एग्जाम देना है तो आपको ये पता होना चाहिए नोबल गैसेस क्या है, UPSC के लिए ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो ये होगी हीलियम और हाइड्रोजन के बंद डिफरेंस बता दिए मैंने आपको। तो इस क्वेश्चन को उसके कंटेक्स्ट के अंदर एक स्टेटमेंट यहाँ से आ गई, एक स्टेटमेंट उधर से आ गई, तो दोनों में आपको पता होना चाहिए रेलिवेंस क्या है, बैलून के अंदर हम हीलियम क्यों डालते हैं। ओके, then NSIL की बात करते हैं। तो NSIL के बारे में <coughs> तो हमने जो अभी इन्होंने कमर्शियल आर्म बनाई है, ठीक है, दो तीन चीज़ें याद रखना। अंतरिक्ष, अंतरिक्ष जो ऑलरेडी ISRO की कमर्शियल आर्म है जो बहुत सारा पैसा अर्न करती है, जो फॉरेन के अंदर जितने भी इसके जो चलते हैं सिस्टम है ना ISRO के, बहुत सारे जो अपना कमर्शियल लेवल के ऊपर बहुत सारे satellite लॉन्च या बाकी सब कुछ चलता है, उस कंटेक्स्ट के अंदर अंतरिक्ष है। लेकिन फिर NSIL क्यों बनाया? NSIL का पर्पज़ क्या है? Market the technology developed by ISRO, ठीक है, एंड ब्रिंग मोर क्लाइंट। वो जितनी भी टेक्नोलॉजी ISRO ने बनाई है, जो रिसर्च करता है ISRO और उसके अंदर जो नई नई टेक्नोलॉजी बन, बनाते हैं उसको ये मार्केट करेगा, ठीक है। क्लाइंट ढूंढेगा कि कौन सा क्लाइंट उस टेक्नोलॉजी को लेगा, उससे क्या होगा, पैसा आएगा, पैसा आएगा तो तरक्की होगी, है ना, इकॉनमी बढ़ेगी, ठीक है। NSIL जो है वो है डिमांड ड्रिवन अप्रोच, याद रखना। अब उन्होंने ये बहुत सारा न्यूज़ के अंदर रहा था, उन्होंने बोला अंतरिक्ष ऑलरेडी है तो हमने NSIL क्यों बनाया, तो then उन्होंने क्लैरिफाई किया, उन्होंने बोला कि NSIL जो है वो डिमांड ड्रिवन अप्रोच रखता है रेदर देन करंट जो हमारी अंतरिक्ष की रिपोर्ट है सप्लाई अप्रोच है, सप्लाई ड्रिवन स्ट्रेटजी, मतलब जितना है उसको सप्लाई करना। यहाँ पे क्या है, NSIL क्या देखता है, डिमांड कितनी है उसके हिसाब से ISRO के पास बोलता है अपने जो भी उसकी फुलफिल डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए। तो ये दोनों के अंदर छोटा सा डिफरेंस है। देन इन स्पेस एक और बनाई है, ये फैसिलिटेटर और रेगुलेटर है, ठीक है। ये, ये एक इंटरफेस है ISRO और प्राइवेट पार्टीज के बीच में, तो आके कोई भी रिसोर्सेज हैं ISRO के उसको बेस्ट यूटिलाइज किया जा सके। तो ये तीन एजेंसी हैं, अंतरिक्ष पहले या दो इन्होंने अभी बनाई है, तो इन स्पेस और NSIL, ठीक है। उसके बाद हम आगे चलते हैं, CSIR lab help develop key molecule Covaxin. अब इसके अंदर देखो, अगर मैं आपको बताऊं ऐसा सच, अगर न्यूज़पेपर के अंदर ये आप न्यूज़ पढ़ोगे तो आपको कुछ हार्डली कुछ होगा जो समझ आएगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। लेकिन इस न्यूज़ के अंदर जो वैक्सीन तो ऑलरेडी न्यूज़ के अंदर है, Covaxin और ये सब होगी।
अब ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके नोट्स के अंदर क्या होना चाहिए वो मैंने यहाँ पे बताया आपको। देखो पहले तो वैक्सीन क्या होती है, पहले तो ये देखो बायोलॉजिकल प्रिपरेशन है जो प्रोवाइड करती है एक्वायर्ड इम्यूनिटी और इन्फेक्शन। कैसे, मान लो आपको पास जैसे हमारे अंदर वो कोई वायरस चला गया, हमारी बॉडी उसे फाइट करेगी, ठीक है। लेकिन जब अगर वो वायरस नया है, जैसे अभी ये कोरोना वायरस था, कोरोना वायरस नया था और हमारी बॉडी के पास इतनी जो कैपेसिटी नहीं थी उसको फाइट करने के लिए, क्योंकि हमारी बॉडी ने उसको कभी देखा नहीं था, ठीक है। अब ये हम वैक्सीन बनाते हैं, वैक्सीन बहुत टाइप से बनाते हैं, लाइव एटीन्यूटेड या बहुत सारे, वो आगे हम डिस्कस करेंगे टाइप वैक्सीन के, आपको क्लियर होगा। वैक्सीन के अंदर क्या होता है, अगर कोरोना है उतना ज़्यादा मतलब इफेक्टिव नहीं, लेकिन कम इफेक्टिव जो जो बाहर से आता है बॉडी के अंदर उसको क्या बोलते हैं, एंटीजन। हमारी बॉडी क्या रिलीज करती है, एंटीबॉडीज़। तो उसको कम पावर वाला हम वही जो वायरस है हाफ किल्ड हो सकता है, फुली किल्ड हो सकता है, या सिंथेटिक भी हो सकता है, बहुत सारे टाइप के। मतलब बस इतना समझो वो एंटीजन हमारी बॉडी के अंदर जाता है जो इतना इफेक्टिव नहीं है, इतना स्ट्रांग नहीं है, और हमारी बॉडी धीरे धीरे उससे क्या करती है, फाइट करती है और अल्टीमेटली उसको ख़त्म कर देती है। यही कंसेप्ट है वैक्सीन का। आपने बहुत बार देखा होगा कि हम वैक्सीन लगवाते हैं, है ना, तो उसके बाद थोड़ा थोड़ा जैसे एमएमआर की वैक्सीन है, और थोड़ा थोड़ा हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है, कभी बार फीवर हो जाता है या कुछ हो जाता है, क्योंकि बॉडी हमारी उससे फाइट करती है। अब देखो थोड़ा सा जो स्ट्रॉन्ग था उससे बॉडी ने रिकॉग्नाइज़ किया कि ये इसकी ऐसी शेप है, ठीक है, जैसे कोरोना की शेप है वैसी शेप वाला आया और बॉडी ने उसको ओवरटेक किया और उसको ख़त्म कर दिया। अब जब एक्चुअल में कोरोना होगा तो तुम्हारी बॉडी के पास उतनी इम्यूनिटी होगी कि उससे लड़ सके। जैसे मैं बताता हूँ आपको, कोई भी चीज़ है, जैसे टेररिस्ट है इंडिया के अंदर आ जाता है, बिल्कुल मैं लेमैन लैंग्वेज के अंदर आपको एक एग्जांपल देता हूँ। टेररिस्ट इंडिया के अंदर आते हैं, उनके कुछ फीचर्स हैं ना कि हाँ ये कैसा दिखता है कैसा नहीं दिखता, उसका चाल चलन ढंग क्या है, है ना। तो उसके बेसिस के ऊपर बहुत सारी आम पब्लिक जो है वो उसको रिकॉग्नाइज करते हैं कि मुझे ये बंदा ठीक नहीं लग रहा, ठीक है। तो वैसे ही एक बार अगर मान लो पहली बार आया, किसी को पता ही नहीं वो कैसा, लेकिन जब उसके करेक्टरिस्टिक पता चल गए तो नेक्स्ट टाइम हम इफेक्टिवली ज़्यादा उसके ऊपर इफेक्ट कर सकते हैं। यही कंसेप्ट इसका है। वैक्सीन पहले थोड़ा सा आया, ठीक है, बॉडी के अंदर वो एंटीजन आया जो इतना ज़्यादा ताकतवर या वी कैन से स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो वो हमारी बॉडी ने ओवरकम किया। अब नेक्स्ट बार जब असली आएगा तो उसके ऊपर पहले से हमारी बॉडी तैयार रहती है, क्योंकि एंटीबॉडीज़ बन चुकी होती है बॉडी के अंदर। तो ये मैंने जो नॉन साइंस स्टूडेंट है उनके लिए मैंने बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज के अंदर बताया। अब टाइप देखते हैं। टाइप पहले है live attenuated vaccine. Live attenuated vaccine का मतलब क्या है, जो वीकेंड फॉर्म है, जर्म है ना, जो जैसे अपना वायरस है, तो वो उसकी वीकेंड फॉर्म को लेते हैं। मैंने बताया ना उतना स्ट्रांग नहीं होता, तो उसकी वीक फॉर्म को लेते हैं, उसको बॉडी के अंदर भेजते हैं और वहाँ से बॉडी इम्यूनिटी जनरेट करती है। और ये इम्यूनिटी जो है वो स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग लास्टिंग इम्यून रिस्पॉन्स देती है, ठीक है।
ठीक है, जस्ट वन और टू डोजेस, ठीक है, की ज़रूरत है और वो इम्पैक्ट दे देती है। अब इसका लिमिटेशन क्या है, ठीक है, because they contain small amount of weakened, weakened है ना, मतलब वीक है पर डेड नहीं है, ठीक है, तो इट मीन्स कि यहाँ पे कुछ कुछ ना कुछ हेल्थ इश्यूज भी आ सकते हैं, ठीक है। Weakened immune system, long lasting health problem can be there, they need to kept, और दूसरा कि बहुत ही लो टेम्परेचर के अंदर रखना पड़ता है इसको, ठीक है, ये उधर लिखा हुआ है। एग्जाम्पल इसकी क्या है, M M R, small pox and chicken pox, ये हमारी एग्जाम्पल्स हैं लाइव एटेन्यूएटेड की। ओके, तो सेकंड है इनएक्टिवेटेड। अब ये देखो पूरा इनएक्टिवेटेड किल्ड है, ठीक है, इनएक्टिवेटेड है तो ये इम्यूनिटी तो प्रोवाइड करता है पर इतनी स्ट्रांग नहीं करता, क्योंकि ये तो डेड है, बॉडी इसको रिकॉग्नाइज करती है, ये बहुत ही ज़्यादा वीक है। जब हम वीकेंड की बात करूं, ये तो बिल्कुल डेड है, डेड के ऊपर थोड़ा बहुत बॉडी ओवरटेक करती है ना, तो थोड़ा बहुत इम्यूनिटी जनरेट होती है, लेकिन इतनी स्ट्रांग नहीं होती, क्योंकि जो एंटीजन गया बॉडी के अंदर वो भी इतना स्ट्रांग नहीं है, ठीक है, तो वो हमारी बॉडी के अंदर इतनी इम्यूनिटी नहीं जनरेट होती, तो इसलिए सेवरल डोजेस देनी पड़ती हैं। जैसे पोलियो की वैक्सीन है ना, दो बूंदे O P V, oral polio vaccine, तो जब हम देते हैं तो आपको, चलो ये एग्जाम्पल मैं दे ही देता हूँ, आपको और क्लैरिटी आ जाएगी यहाँ पे, ताकि इनके अंदर डिफरेंस क्या है, ठीक है। हमने अभी जो किया लाइव एटेन्यूटेड, इनएक्टिवेटेड, अब बात करता हूँ जो ओपीवी, ओरल पोलियो वैक्सीन है हमारी, ठीक है। आपने एक टर्म न्यूज़ के अंदर देखी होगी, वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो। अब होता क्या है, ओरल जो पोलियो वैक्सीन है इसके अंदर किल्ड वर्जन नहीं होता, इनएक्टिवेटेड वर्जन नहीं होता, ये वीकेंड वर्जन होता है, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, वीकेंड वर्जन, जो हमने अभी पहले पढ़ा है। अब वीकेंड वर्जन मतलब वायरस थोड़ा बहुत एक्टिव रहता है, हमारी बॉडी के अंदर गया, आपने ओरल पोलियो वैक्सीन जब हम लेते हैं उसके अंदर वीकेंड वायरस है, वीक है, डेड नहीं है, हमारी बॉडी के अंदर गया, इंटेस्टाइन के अंदर जाता है और मल्टीप्लाई करता है। अब जब बहुत सारे जो पुअर क्लासेस हैं ना, जो बच्चे गरीब हैं, वो ओपन डेफिकेशन करते हैं, अब वहाँ से इंटेस्टाइन के थ्रू एक्सक्रीट होकर बाहर चला जाता है। दूसरे बच्चों को अगर सैनिटेशन पुअर है तो वो वीक है, डेड तो हुआ नहीं, और ये उस दूसरे बच्चों की बॉडी के अंदर चला जाता है। इसीलिए ये इसको क्या बोलते हैं, वैक्सीन डिराइव्ड पोलियो, के वैक्सीन से ही पोलियो हो गया दूसरे बच्चों को, क्योंकि दूसरे बच्चों के अंदर अभी इतनी इम्यूनिटी नहीं है, उन्होंने वैक्सीन नहीं ली हुई। उसके बाद आईपीवी, आईपीवी जो हम लेकर आए हैं, इनएक्टिवेटेड पोलियो वैक्सीन, इनएक्टिवेटेड ये किल्ड है। उसके बाद आया ना ओपीवी, आपने पढ़ा होगा, उसके बाद आईपीवी आया। आईपीवी इनएक्टिवेटेड है, किल्ड वर्जन है, तो उसके अंदर कोई इशू नहीं है, उसके अंदर क्यों किल्ड है, अगर बॉडी से एक्सक्रीट भी होता है तो वो किल्ड है, वो दूसरे बच्चे को इम्पैक्ट नहीं करेगा। I hope कि अब आपको ये समझ आ गया होगा डिफरेंस इनएक्टिवेटेड और उसमें। तीसरा एक और टाइप होता है sub unit recombinant polysaccharide and conjugate vaccine. ये मिक्स करके बनता है बहुत सारी चीज़ों को, इसके अंदर प्रोटीन, शुगर या उसकी जो लेयर होती है ना, उसको कुछ ना कुछ पार्ट लेके हम बनाते हैं, ठीक है। क्योंकि ये बहुत ही एक स्पेसिफिक पार्ट को यूज़ करते हैं जर्म के, इसलिए इसकी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग होती है और लॉन्ग टर्म। अब देखो ये वीकेंड इवन इसका जो बेनिफिट आपको जो याद रखना है कि ये दूसरे लोग जिनकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग भी नहीं है उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है, उनके लिए भी ये दे सकते हैं हम उनको। क्यों? क्योंकि देखो जिनकी इम्यूनिटी ऑलरेडी वीकेंड है, जैसे आपने अभी देखा कि अभी हेल्थ सर्टिफिकेट भी चाहिए जो 45 ईयर के अबव है, तो यहाँ पे जिसकी इम्यूनिटी ऑलरेडी वीकेंड है उसके अंदर यही चलेगी। दूसरी अगर मान लो वीकेंड वैक्सीन हमने उसको दे दी तो उसकी बॉडी के अंदर जब वीकेंड के साथ ही जो उसकी फाइट करने की इतनी उसकी कैपेबिलिटी नहीं रहेगी, क्योंकि ऑलरेडी उसका इम्यून सिस्टम वीक है और वो बीमार हो जाएगा, ठीक है। और इसकी एग्जांपल ये नीचे मैंने लिख दी है, हेपेटाइटिस बी। और दूसरा एक और टाइप है टॉक्साइड वैक्सीन। यहाँ पे क्या करते हैं, टॉक्सिन, उसका जो हार्मफुल जो एक मेन टॉक्सिन है उसी के लेकर क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए। ये होल जर्म नहीं लेते, टॉक्सिन लेते हैं। इसकी एग्जांपल है डिप्थीरिया एंड टेटनस। ओके, यहाँ पे अब को Covaxin क्या है? Covaxin आपको पता है इंडिजीनियस हमारी भारत बायोटेक और Indian Council of Medical Research के द्वारा बनाई गई है। ये इनएक्टिवेटेड है, हमने टाइप पढ़ लिए। अब इसके अंदर आपको क्वेश्चन आ सकता है कि ये कौन सी है, इनएक्टिवेटेड। UPSC क्या करेगी, पहली स्टेटमेंट बता रही Covaxin is an inactivated vaccine, दूसरी में बता रही कि फीचर क्या है इनएक्टिवेटेड वैक्सीन वैक्सीन के, ठीक है, ये आपने याद रखने हैं। और पोलियो वाला जो मैंने बताया उसके इंटीग्रेट करके भी तीन चार स्टेटमेंट बड़ी अच्छी बन जाती हैं, और आप बाद में बोलोगे ये क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से आ गया। Then it expected to target more than just one spike होते हैं ना, स्पाइक, ये देखो ये स्पाइक्स हैं जो उसके कोरोना वायरस के। कोरोना वायरस क्या होता है, जैसे ये हमारी बॉडी का सेल है, यहाँ पे रिसेप्टर है, रिसेप्टर के साथ मिलके अपना आरएनए जनरेट कर देता है, उसके अंदर रिलीज कर देता है, ठीक है। आरएनए रिलीज करेगा, उसके अंदर बॉडी के अंदर जाएगा और बॉडी के जो मशीनरी के थ्रू वो रेप्लिकेट होके नंबर ऑफ कॉपीज बनाता है। ये आपके बेसिक प्रोसेस है कोई भी वायरस की। अब यहाँ पे इन्होंने मॉलिक्यूल बनाया है Covaxin के लिए। मॉलिक्यूल क्या है, ये T L R seven eight, हमने बस इतना याद रखना है बस, इसके अंदर कुछ नहीं, मैंने लिखा तो यहाँ पे रखा है पूरा, लेकिन आपको इतना कुछ नहीं है। एगोनिस्ट क्या होता है, एगोनिस्ट होता है ये बॉडी के रिसेप्टर के साथ बाइंड करके एक अच्छा रिस्पॉन्स देता है। तो हमने जो मॉलिक्यूल सिंथेटिकली ट्रेड करना है, ठीक है, टी एल आर सेवन एट, ठीक है, एगोनिस्ट मॉलिक्यूल है, इसके अंदर इसने क्या लिखा है कि ये सिंथेटिक रूट के लिए फॉर एगोनिस्ट मॉलिक्यूल हमने indigenous chemical at affordable price. तो अब हमने बहुत सारे ऐसे T L R seven eight चाहिए क्योंकि ये एड करता है बॉडी को फाइट करने के लिए, तो ऐसे मॉलिक्यूल हम सिंथेटिकली बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अब उसके बाद जब आगे न्यूज़ के अंदर आएगा इसमें क्या प्रोग्रेस हुई है क्या नहीं, हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी इसके अंदर इतना ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको बेसिक प्रोसेस पता होनी चाहिए सारी। ये मैंने एक डायग्राम दे दिया कि वैक्सीन काम कैसे करती है, हमारी बॉडी के अंदर गई, ये मैंने ऑलरेडी बता दिया दिया बता दिया है कि ये वीकेंड है, ठीक है। वीक के लिए बॉडी जब फाइट करेगी तो एंटीबॉडीज जनरेट कर देती है, और जब ओरिजिनल आता है, ठीक है, जो एग्जैक्ट जो कोरोना वायरस आता है तो हमारी बॉडी के अंदर ऑलरेडी एंटीबॉडीज क्रिएट हुई होती हैं और वो उसे फाइट करती हैं। चलिए, Surya Kiran Sarang teams to dazzle Colombo skies, Delhi edition के अंदर पेज नंबर टेन, ठीक है। अब इसके अंदर ये होगा तीन से पाँच मार्च को, ठीक है, from March third to fifth on seventy celebration of Sri Lankan air force. तो अभी ये तीन से पाँच को होगा, अभी तो आज एक है, उसके बाद देखेंगे। लेकिन सूर्य किरण क्या है, ये देखो ऐसे कलर वगैरह फॉर्म करते हैं, पूरा एरोबेटिक्स करते हैं एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर के थ्रू, बस इतना याद रखना है। लेकिन अभी आएगा तीन और पाँच से अंदर अगर कोई अपडेट अपडेशन आती है तो हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। एडवांस न्यूज़ है। Then elephant traders held in Mumbai, Mumbai के अंदर Elephant Traders को पकड़ लिया। क्वेश्चन कहाँ पे आएगा, लास्ट ईयर क्वेश्चन आ गया एक तो कि number of elephant highest in Kerala, ये वो है ना, वहाँ पे एक क्वेश्चन आ गया। एंडेंजर्ड है आईयूसीएन, साइट्स के अंदर वन है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर वन है। ये तीनों आपको पता नहीं है क्या क्या काम है। साइट्स का क्या काम होता है कि इंटरनेशनल जो ट्रेड होता है ना उसके अंदर वो देखता है कि उसको रेगुलेट करता है, प्रोहिबिट नहीं करता। ये अभी इसकी इतनी डिटेल नहीं रखूंगा मैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट वन के अंदर है, उसकी डिटेल रखता हूँ। देन आईयूसीएन के अंदर एंडेंजर्ड है। It is also called है मेगा हर्बीवोर, हर्बीवोर है, है ना, प्लांट्स को खाता है लेकिन बहुत सारा खाता है, इसलिए इसका नाम है मेगा हर्बीवोर। 2007 के अंदर सेंसस हुआ इसका, हर पाँच साल बाद सेंसस होता है। उसके बाद 2012 के अंदर हुआ, नंबर इंक्रीज कर गया। 2007 के 17 के अंदर हुआ, इसका नंबर डिक्रीज कर गया। UPSC एक और आपको क्वेश्चन पूछ सकती है, यहाँ पे देखो मैप के अंदर ये आ गया अपना ये वाला साउथ इंडिया और ईस्टर्न इंडिया, ठीक है, और थोड़ा सा ये वेस्टर्न इंडिया और नॉर्थ इंडिया के अंदर इतने एलिफेंट नहीं पाए जाते। ऐसा नहीं है कि जो डोमेस्टिक एलिफेंट है ना, जो सर्कस के अंदर ये वो यहाँ वहाँ अपने कैप्टिविटी के अंदर देखे होंगे, वो तो है, लेकिन यहाँ पे जो एक बात याद रखना, ये काउंट क्या करते हैं, ये काउंट करते हैं जो वाइल्ड के अंदर एलिफेंट होते हैं, ठीक है, वाइल्ड एलिफेंट जंगलों के अंदर, ऐसा नहीं कि घर में जाके सर्वे कर रहे हैं कि हाथी है या नहीं, ठीक है सर। अब स्टेट काउंट के अंदर कर्नाटका के अंदर मैक्सिमम है, रीजनल के अंदर सदर्न रीजन के अंदर maximum, northern northern eastern region, eastern region, then northern region. IUCN के हिसाब से 60% of Asian elephant are in India. ऐसा ही क्वेश्चन UPSC ने पूछा था राइनो के ऊपर, तो ये आपने याद रखना है, 60% जो एशियन एलिफेंट है वो कहाँ पे है, इंडिया के अंदर। अब देखो जो ट्रेड है इसको किसने, जो बॉडी है उसके लिए wild life crime control bureau, दो तीन चीज़ें याद रखनी है। अब वो एग्जाम के अंदर पूछेगा वाइल्ड क्राइम कंट्रोल ब्यूरो क्या है, ये अपना सोसाइटी है या फिर अपना ये स्टैट्यूटरी बॉडी है या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। एक तो ये स्टेटमेंट आती है, ठीक है, ये क्या है, स्टैट्यूटरी बॉडी। दूसरी बात, ये कौन से एक्ट के अंदर है, प्रिवेंशन ऑफ क्रुएल्टी एक्ट के अंदर है, जहाँ Environment प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर है, या वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर है। ये तीन चार होती हैं, तीनों चारों को एक पेज के ऊपर लिखना, एटलीस्ट आपको याद रहेगा कि कौन कौन सी कहाँ पे आती है। तो ये किसके अंदर है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर है, ठीक है। देन गोल क्या है, ऑर्गेनाइज क्राइम को ख़त्म करना, कलेक्ट करती है इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन, एडवाइस करती है गवर्नमेंट को। ऑपरेशन वाइल्ड नेट भी इसने स्टार्ट किया था अटेंशन के लिए, फोकस करने के लिए, इंक्रीज वाइल्ड लाइफ क्राइम जो भी इंटरनेट के थ्रू चलता है ना, वो सारा क्राइम के लिए ये सारा अटेंशन करती है। तीन चीज़ें याद करनी है हमने, बॉडी कौन सी है, उसका नेचर क्या है, कौन सी ministry, ministry of environment and कौन सा एक्ट, और उसका ऑपरेशन वाइल्ड नेट। अगर मैं quickly wild life protection act की बात करूं तो ये हमने आप, आपने पढ़ा होगा बेसिक के अंदर, मैं डिटेल के अंदर नहीं जाऊंगा, लेकिन बस आपको ओवरव्यू दूंगा। शेड्यूल वन और टू जिसके अंदर कंप्लीट प्रोटेक्शन है, इसके ऊपर लास्ट ईयर भी क्वेश्चन आया है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के अंदर, पहले भी तीन चार साल क्वेश्चन आ चुके हैं। तो ये कंप्लीट प्रोटेक्शन है। जैसे आपका लायन टाइगर ये शेड्यूल वन के अंदर है, जैसे आपका ये है ब्लैक बक जिसके अंदर भाईजान को पकड़ा था, है ना, वो भाईजान को क्यों पकड़ा, क्योंकि वो शेड्यूल वन के अंदर है, यहाँ पे हाईएस्ट पेनल्टी मिलती है एंड पनिशमेंट के लिए। टू एंड फोर प्रोटेक्शन मिलती है लेकिन लेसर पेनल्टी है। शेड्यूल फाइव के अंदर अभी क्वेश्चन आया, animal may be hunted, common crow, rats and fruit bat. Schedule six के अंदर इस साल क्वेश्चन आया, जो जो प्लांट्स हैं, है ना, इसके अंदर प्रोहिबिटेड है, उसके लिए लाइसेंस चाहिए, उसको हम कल्टीवेट कर एनी कंडीशन, वो बिल्कुल एक्सट्रीम स्टेटमेंट 99% Environment के अंदर नहीं चलती, बाकी सब्जेक्ट का अलग रूल है, लेकिन Environment के अंदर 99% नहीं चलती, ठीक है। कोई भी मान लो इवन ड्रग के लिए, जब ड्रग के लिए कौन बहुत सारी ड्रग्स जो बैंड है इंडिया के अंदर, उसकी कल्टीवेशन भी हो सकती है अंडर द लाइसेंस, ये याद रखना। अगर मान लो इसकी कल्टीवेशन नहीं करनी तो फिर रखा ही क्यों है यहाँ पे, ठीक है। प्रोहिबिशन क्या है कि killing, capturing, trapping of animal, egg of wild birds and reptile, egg भी इसके अंदर प्रोहिबिटेड है। Hunting of animal in schedule one to four except certain condition, certain condition को छोड़ के हम हंटिंग, अगर UPSC पूछ ले किसी कंडीशन के अंदर हंटिंग इसकी अलाउड नहीं है, वो भी स्टेटमेंट गलत है। अगर ऐसा आ गया क्वेश्चन, शेड्यूल वन के अंदर परमिशन देगा वाइल्ड लाइफ वार्डन, ठीक है, राइटिंग के अंदर कब शेड्यूल वन के अंदर जो स्पीसीज है उसको हम हंट कर सकते हैं, if dangerous to human life, human life के लिए और डिजीज्ड, उस टाइम पे आप मार सकते हो उनको। टू टू फोर है, उसके अंदर अगर प्रॉपर्टी ह्यूमन लाइफ के लिए अगर डेंजरस हो तो उसको डाल सकते थे। जैसे फॉर एग्जांपल 2016 के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ Environment ने क्या किया, नीलगाय, मंकी, वाइल्ड पिग, वर्मिन कर दिए पांच स्टेट के अंदर। वर्मिन मतलब आपको उसको मार सकते हो, ठीक है। तो ये ऐसा करते रहते हैं कि क्रॉप को बहुत ज़्यादा डेंजर हो सकता है। याद रखना, ऐसा नहीं कि हिमाचल प्रदेश के अंदर उसने वर्मिन बोला और आप तमिलनाडु में उसको मार रहे हो, नहीं, वहीं पे मार सकते हो, चाहे वहाँ पे ले जाना, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं बस के अंदर उसको ले जाऊँ वहाँ पे मार दूँ, नहीं, वहाँ पे होगा जो वाइल्ड के अंदर वहीं पे आप मार सकते हो, परमिशन है, ऐसा नहीं कि और किसी स्टेट के अंदर नहीं।
ठीक है। Then fiction, sorry, eviction of prawn gherries, right, restart at Chilka lake. ये क्या है? प्रॉन गेरीज, प्रॉन को जो एनक्लोजर है जहाँ पे प्रॉन कल्टीवेशन होता है, बहुत सारा उन्होंने चिल्का लेक के अंदर ऐसे डिमार्केशन जैसे आपको पिक्चर के अंदर दिख रहा है ऐसे मार्क कर दी। अब ये यहाँ पे इरावती डॉल्फिन के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो गया काम है ना, उसकी मूवमेंट डिस्टर्ब करेगा, तो इसलिए इसकी अब प्रोहिबिशन उसको बंद कर रहे हैं कि यार इतना मत करो। अब चिल्का लेक के बारे में आपको क्या पता होना चाहिए, एशिया लार्जेस्ट लेगून है, ठीक है, जो ब्रैकिश लेगून है, कहाँ पे है? उड़ीसा के अंदर है। देन रिवर कौन सा है? दया रिवर। रामसर साइट है, रामसर के बारे में आपने अपने नोट्स के अंदर देखना है, इसके बारे में इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ चुका है। लार्ज नाला बना आइलैंड जो है, ठीक है, वो भी यहाँ पे है, और कालीजाई जो टेम्पल है वो भी यहाँ पे है। बस आपको याद रखना है क्योंकि UPSC के अंदर बहुत बार जो अपना नेशनल पार्क आ जाते हैं, सेंचुरी आ जाती है, कौन सा रिवर इसके आसपास है, तो ये याद रखना है, दया रिवर यहाँ पे है, ठीक है, okay. Then Irrawaddy dolphin, Irrawaddy dolphin को पढ़ाने से पहले मैं आपको चाहूँगा कि आपको चार जो फ्रेश वाटर डॉल्फिन है उनके बारे में पता होना चाहिए। जो यंगसे डॉल्फिन चाइना के अंदर है, क्रिटिकली इंडेंजर है, ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट होने वाली है, अब ऐसा रिपोर्ट्स आई हैं, अब एग्जैक्ट कुछ नहीं इसके बारे में पता। देन गैंजेटिक डॉल्फिन है, गंगा वाली हमारी इंडेंजर्ड है। देन हमारे पास है इंडस डॉल्फिन जो भी इंडेंजर्ड है। देन अमेजॉन डॉल्फिन है, ठीक है। यहाँ पे आपने सारी डॉल्फिन के बारे में आपको पता होना चाहिए। चार फ्रेश वाटर डॉल्फिन है, इनका लोकल नेम क्या है अगर नहीं पता, नहीं मिल रहा, कोशिश करो, अगर नहीं मिल रहा तो कमेंट बॉक्स के अंदर बता देना, मैं किसी क्लास के अंदर उसके बारे में डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। अब ये सेंसस किया किसने है, चिल्का डेवलपमेंट। अच्छा, उसके बाद इरावती डॉल्फिन के बारे में हम बताते हैं कि ये कौन से एरिया में, साउथ ईस्ट एशिया, ये घड़ियाल के ऊपर भी क्वेश्चन आ चुका है UPSC के अंदर के कौन सी लोकेशन के ऊपर पाए जाते हैं, कहाँ पे मिलेंगे, तो यहाँ पे या, याद रखना इरावती डॉल्फिन कहाँ पे मिलती है हमें, उड़ीसा के कोस्ट के ऊपर। तो यहाँ पे साउथ ईस्ट एशिया, म्यांमार के अंदर भी है, इंडोनेशिया और, और चाइना के अंदर भी थोड़ी सी है। डॉल्फिन पॉपुलेशन चिल्का लेक के अंदर हाईएस्ट है, single lagoon population, endanger status है इसका। और इसको, इसका एक सेंसस हुआ था अभी लास्ट टू लास्ट ईयर, ये मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन इसके अंदर डाली है, न्यूज़पेपर के अंदर इतना ही था कि उन्होंने चिल्का लेक, जो चिल्का डेवलपमेंट अथॉरिटी है, जो उड़ीसा गवर्नमेंट की अथॉरिटी है, ठीक है, ये याद रखना आपने, सेंटर की अथॉरिटी नहीं है वो, चिल्का लेक को जो भी उसकी रेगुलेशन को देखती है उसने किया था। किया कैसे है, हाइड्रोफोन, हाइड्रोफोन क्या मेजर करता है, हाइड्रोफोन क्या मेजर करता है, साउंड को रिकॉर्ड करता है। जैसे डॉल्फिन मान लो आ रही है, ठीक है, ये साउंड को रिकॉर्ड करेगा और उसे पता चल जाता है कि डॉल्फिन आ रही है। यहाँ पे पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर है इसके, पीजो इलेक्ट्रिक मतलब जब भी स्ट्रेस क्रिएट होगी यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, ठीक है, जब ऐसे डॉल्फिन आएगी स्ट्रेस क्रिएट होती है तो वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, उसके बेसिस के ऊपर हाइड्रोफोन है। लेकिन आपको इतना याद रखना है हाइड्रोफोन का पर्पज़ क्या है, रिकॉर्डिंग साउंड, और ये डॉल्फिन के अंदर यूज़ करते हैं। जैसा इस बार क्वेश्चन आया था ना साइंस एंड टेक के अंदर कौन कौन सी टेक्नोलॉजी हमने यूज़ कर ली है नहीं, ये भी एक टेक्नोलॉजी है, वो बोलेंगे हाइड्रोफोन के लिए हम डॉल्फिन को मेजर कर सकते हैं। वहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि उसका सेंसस कर सकते हैं क्योंकि हो चुका है। This February amongst the hottest in the capital.
सिंस 1901। ये आपका Geography का पार्ट है, आपने उसके अंदर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पढ़ा होगा, लेकिन क्विकली यहाँ पे भी मैं उसको रिलेट करूंगा ताकि आपको पता चले किस कैसे किस आर्टिकल कैसे रिलेट करना है। Delhi is experience high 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 temperature. देखो पहले वहाँ पे कोल्ड वेव आई, अब वहाँ पे जो टेम्परेचर एकदम से इंक्रीज हो गया। जो हमारी आईएमडी है वो क्या बोल रही है कि यहाँ पे इसलिए हुआ क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो है, ठीक है, वो इतनी हुई नहीं इस बार। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस क्या होता है, पहले ये देखो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यहाँ पे, हाँ ये देखो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के अंदर अगर आप देखोगे तो ये यहाँ पे हाई प्रेशर क्रिएट होता है मेडिटेरियन सी के पास। जैसे हाई प्रेशर क्रिएट होता है उसके बाद पोलर जो विंड है वो भी इस साइड पे ऊपर आ जाती है, और इंडिया के अंदर जैसे जनवरी फरवरी के अंदर यहाँ पे जो वेस्टर्न से टुवर्ड ईस्टर्न एरिया वहाँ पे रेन होती है। आपको ये याद रखना है एक। दूसरा कि ये पहले बहुत बार क्या हुआ, यहाँ पे रेनफॉल होती है हिमालय के अंदर इसके कारण, और बाकी जगह रेन होती है। ये रबी सीजन के लिए बहुत बढ़िया है, जो वीट कल्टीवेशन। क्विकली अपने Geography के नोट्स के अंदर जाओ और वहाँ पे देखो रबी क्रॉप्स कौन कौन सी हैं, ठीक है। ये नॉर्थ ईस्ट एरिया के अंदर भी बहुत बार चली जाती है अगर बहुत सिवियर हो। दूसरी एक तो आपने ये याद रखना है। दूसरी कंडीशन जो अपने एग्जाम के लिए, हाँ ये ट्रेवल कहाँ कहाँ से करती है, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया के ऊपर आती है। ये तो हो गया। हाँ, तो यहाँ पे आपने इम्पैक्ट मैंने बता दिया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक और पॉइंट है इसके अंदर जो हमने प्री के लिए याद करना है, cloudy sky and high temperature, night temperature जो हाई होता है। आपको एग्जाम के अंदर क्या बोल देगा वो कि लो टेम्परेचर होता है, नहीं, रॉन्ग है। जैसे इस बार क्वेश्चन आया था ना कि अपना साइक्लोन के ऊपर, साइक्लोन की आई के अंदर टेम्परेचर क्या है, प्रेशर क्या है, ऐसे ही याद रखना है। वहाँ पे हाई और लो के अंदर आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। रबी क्रॉप्स के लिए बढ़िया है। अगर ज़्यादा प्रेसिपिटेशन हो जाएगी नेचुरली क्रॉप डैमेज होगी, लैंडस्लाइड हो सकता है, है ना, फ्लड हो सकता है, अवलांचे हो सकता है, टेम्परेरी। अगर मान लो ये यहाँ पे देखो इंडिया बिफोर ये ऑनसेट ऑफ मानसून, मानसून से पहले अगर आए तो अच्छी मानसून आती है, ये उसके साथ कनेक्शन है, ठीक है। ये भी आपने I hope की Geography के अंदर पढ़ा होगा कैसे कनेक्शन बनता है टेम्परेचर के हिसाब से, और लो टेम्परेचर क्रिएट होता है, सॉरी लो प्रेशर क्रिएट होता है जिससे मानसून एडवांस होती है। Okay, Nagaland is to revive prickly cage, ठीक है, फॉर लॉ ब्रेकर्स। ये आपका Polity के अंदर है। देखो नागालैंड के अंदर जो ट्रेडिशनली कस्टमरी क्या था, कैसे ये केज बना देते हैं, उसके अंदर अगर कोई भी बंदा कुछ गलत करता है तो उसके अंदर बिठा देते थे और वो उसको चुभता था बाद में, ठीक है। अब जैसे वो चुभता था तो वो उसके सारा दिन उसको गांव के अंदर बीच में, ठीक है, वहाँ पे बिठाते थे कि भाई हाँ तू यहाँ पे बैठ, यही तेरी पनिशमेंट है। घर वाले थोड़ा बहुत खाना गुना दे देते थे, ठीक है। ये उसका ट्रेडिशनल था। अभी उसके अंदर जो बोल रहे हैं कि नागालैंड के अंदर अभी एडवांस जो मॉडर्न लॉकअप है वो इतने डेवलप नहीं है, तो इन्होंने बोला कि उसको हम रिवाइव करेंगे, ठीक है। UPSC के अंदर एक ऐसे आया था जो customary morality versus constitutional morality, उसके कंटेक्स्ट के अंदर इसको देखेंगे, ठीक है। अब इसको क्या बोलते हैं, खुजली घर भी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे खुजली घर भी बोला जाता है इसको। तो ऐसा नहीं है कि क्योंकि वो है ना कांटे से होते हैं, वो चुभते हैं और इसलिए उसको खुजली घर बोलते हैं, ठीक है। कोई भी पाउडर चाहे डर्मिकूल लगा लो, कुछ नहीं होगा इसमें से, ठीक है। उसके बाद इसके बाद जो हमने प्री के लिए याद करना है आउस, ठीक है। आउस एक कम्युनिटी है जो नागालैंड के अंदर है, ये इसको क्या बोलते हैं, शी की, ठीक है। Then position at central spot मैंने ऑलरेडी बता दिया। जो केज है उसकी लॉ कहाँ से आती है, मसंग फंग से आती है। Prickly cage accommodate offender one offender twenty four hour, ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, ठीक है। Then common until lockup came to police station, ये भी हो गया। हाँ, आर्टिकल 371 ए, ये आपने अपनी लक्ष्मीकांत के अंदर जाओ, Polity के अंदर, वहाँ पे पढ़ो कौन कौन से स्टेट्स हो, क्या क्या प्रोविजन है, ठीक है, 371। देन यहाँ पे क्या है, preservation of Nagas customary legal guidelines. Mains के अंदर कैसे यूज़ करना है, जब आपको कस्टम वर्सेस, जैसे आपके बहुत सारे अभी इश्यूज हैं, जल्लीकट्टू का इशू है जो कस्टमरी है, है ना, काफ़ी टाइम से चल रहा है, उनका कल्चर है, लेकिन हम कॉन्स्टिट्यूशनली देखते हैं भाई यहाँ prevention of cruelty against animal, वहाँ पे एनिमल को नहीं मारना चाहिए। देन हमारा जो सबरीमाला टेम्पल है वुमेन एंट्री के अंदर। देन हमारा है ये वाला ट्रिपल तलाक, ये भी रिलीजन और उसका इशू है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो सारा रहता है। तो ये ऐसे केसेस के अंदर हमने एक एग्जाम्पल कोट करनी है, बस ये जस्टिफाई करना है। UPSC मेंस के अंदर देखो आंसर तो सारे लिख देंगे, चार चार स्टेटमेंट अगेंस्ट और प्रो, लेकिन वहाँ पे अगर एग्जाम्पल दोगे तो वो तभी आपका आंसर जो है वो बाकी से अलग होगा, ठीक है। ओके, अब देख लेते हैं क्विकली कि बहुत सारे जो आर्टिकल हैं, है ना, editorial editorial अभी मैं डिस्कस नहीं करूँगा, लेकिन आपको बता दूंगा आपको कैसे पढ़ना है। आ, हम करेंगे संडे को, ये पूरा इसका एनालिसिस होगा, सारे आर्टिकल जब इकट्ठे हो जाएंगे, सारे editorial, और एक दिन में हम उसका एनालिसिस कर लेंगे। पहले है more about big government than big tech, जो आईटी लॉ है, जैसे आपको पता है अभी जो जितने भी गवर्नमेंट है कंट्रोल करना चाहती है सोशल मीडिया को, ओटीटी प्लेटफॉर्म को, तो वहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच वर्सेस जो गवर्नमेंट की कर्ब है, है ना, उसके अंदर आपने एक इशू पर्सपेक्टिव से पढ़ना है इनको आर्टिकल को। वॉल्फ इन वॉचडॉग क्लॉथिंग, वही उसके बारे में जो सेल्फ टच मॉनिटरिंग गवर्नमेंट जो है वो उसके अंदर पर्सपेक्टिव में लिखा है। इन दोनों आर्टिकल को क्लब करो और देखना, खुद एनालिसिस इस पर्सपेक्टिव के अंदर करो, जब मैं करवाऊंगा देखना आपने कितना ठीक किया हुआ, सेल्फ एनालाइज करना। Big brother is watching you, बड़ा भाई देख रहा है आपको। इसके अंदर क्या है, रेगुलेट डिजिटल कंटेंट, ये भी उसी के कंटेक्स्ट के अंदर तीनों आर्टिकल को एक जगह रख के पढ़ लो। Then national science day, science science के बारे में बताया गया। जैसे आपको पता है अभी जो इन्होंने एक एग्ज़ाम कैंसिल कैंसिल किया था गाँव के बारे में, है ना, कि गाँव के ऊपर जो एग्ज़ाम लिया था काउ साइंस के लिए एग्ज़ाम लेना था, जो इन्होंने मटेरियल प्रोवाइड किया था वो कौन सा मटेरियल था जिसके अंदर लिखा हुआ कि जो काउ डंग है वो आपको रेड, रेडियो एक्टिविटी से बचाता है, जो मेटल गोल्ड क्रिस्टल है मिल्क के अंदर, ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन थी जो अनसाइंटिफिक थी, इसलिए उन्होंने बाद में उसको बंद कर दिया कि नहीं अभी इसके बारे में हम देखते नहीं हैं, ठीक है। तो ये उस कंटेक्स्ट को लेकर यहाँ पे क्या लिखा है रिलेट करके देखो, रिलेट करोगे तभी आप UPSC के अंदर एक अलग आंसर लिख पाओगे। आप UPSC के अंदर कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन्फॉर्मेशन न्यूज़पेपर के आने से कुछ नहीं होता, न्यूज़पेपर के अंदर हिडन इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके क्वेश्चन के हिसाब से कैसे UPSC उसको यूज़ करती है वो हमने देखनी है। यही पर्पज़ है इस जो डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस का। So this is all about for today.